नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? Car Studio Mantra में आपका स्वागत है। swift 2021 के बारे में आज बात करने जा रहे हैं। तो गाड़ी जो है अपने आप में ही बहुत बड़ा ब्रांड है, one of the best car in the century. So आपको बताना चाहूँगा गाड़ी के अंदर जो फीचर्स हैं, ये देखिए आप देखना चाहेंगे, आपको दिखाना हम चाहते हैं। ये देखिए हेडलाइट्स बहुत एग्रेसिव है, स्पोर्टी लुक, स्पोर्टी लुक के साथ जो यूथ में आजकल जो चल रहा है, स्पोर्टी लुक की लाइट्स है ना, स्पोर्टी लुक की जो गाड़ी है वो आपको मिल जाती है। जो फ्रंट में ग्रिल है बहुत एग्रेसिव लगती है, वो देखिए आपको लोगो एस का जो है वो इसमें मिल जाता है। अभी हम आपको इसमें जो है बोनेट ओपन करके दिखाएंगे, वो भी अभी दिखा देते हैं, जस्ट वेट। एंड गाड़ी जो है वन ऑफ the century हमेशा से टॉप क्लास में रही है मारुति की ये प्रोडक्ट। अब देखिए इंजन इसमें जो आपको मिल जाता है ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का मिल जाता है, बी एच पी इसकी रहता है इक्यासी पॉइंट एट की, और मैनुअल ट्रांसमिशन में गाड़ी है, ऑटोमेटिक में भी आती है। बूट स्पेस इसका दो सौ अड़सठ मिल जाएगा आपको, एयरबैग्स भी आ जाते हैं, टू एयरबैग्स आ जाते हैं। तो माइलेज इसका जो कंपनी कहती है वो कहती है twenty one point twenty one kilometre per litre, ठीक है। तो इसमें जो है आपको मैं बताना चाहूँगा फोर सिलेंडर्स आते हैं, eighty one point eighty B H P यानी छः हज़ार आर पी एम पे गाड़ी काम करती है। एक सौ तेरह एन पी बयालीस सौ आर पी एम इसका जो वो है टॉर्क आ जाता है। गाड़ी बहुत ही ज़्यादा लुकिंग में बहुत अच्छी है, यूथ आजकल जो है गाड़ी को बहुत यूज़ कर रहा है। मारुति खुद में अपना एक ब्रांड है। टायर देख लीजिए, इसमें चौदह इंच के टायर आ जाते हैं, आर फोर्टीन, ये देखिए जी बिल्कुल आर फोर्टीन के इसमें टायर आ जाते हैं, ठीक है। हैचबैक सेगमेंट आता है, ग्राउंड क्लियरेंस इसका आता है एक सौ तिरसठ एम एम का। और ये देखिए टर्न इंडिकेटर जो आ जाता है, बाहर वाला जो मिरर होता है साइड मिरर, इसमें टर्न इंडिकेटर भी गाड़ी के अंदर आ जाता है vxi model के अंदर। ओके, फोर पावर विंडोज़ आ जाती हैं, मैनुअल जो मिरर का एडजस्टर होता है वो भी इसमें अवेलेबल हो जाता है, लॉकिंग के लिए भी आ जाता है, लॉकिंग जो सेंटर लॉकिंग होता है इसे आप कर सकते हैं। ऑटो में आपका एक जो ड्राइवर साइड का जो मिरर होता है वो आ जाता है, ठीक है। तो गाड़ी के अंदर जो फीचर्स फोर पावर विंडोज़ के साथ आएंगी। ओके, बोतल रखने के लिए जगह होती है, ये देखिए आपको अंदर से हम दिखाएंगे। यहाँ पे सीट एडजस्टर आ जाता है, ठीक है, आप इसको कम एडजस्ट कर सकते हैं। ये फ्यूल टैंक के लिए आ जाता है। ओके, तो आगे चलते हैं थोड़ा। अब देखिए स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स आ जाते हैं, मूड चेंज करना हो, volume and all, Bluetooth connectivity, mute करना हो, तो ये सब भी फीचर्स में अवेलेबल आ जाते हैं। ये देखिए, ये देखिए जो लुक है मीटर की, ये डिजिटल मीटर जो है अग्रेसिव लुक के साथ इसमें आ जाता है। तो इसको भी हम आपको ऑन करके दिखाएंगे अभी, जस्ट वेट। अभी देखिएगा, ये देखिए कि ये भी एक अल्टीमेट डिजिटल मीटर बीच में है, साइड में टैकोमीटर आ जाता है, स्पीडोमीटर आ जाता है, ठीक है। ये एसी का इवेंट आ जाता है यहाँ पे साइड में, ड्राइवर की साइड जो होता है। अब इसके बाद बात करेंगे एसी के इवेंट ये हैं, और एक पार्किंग के लिए ये जो बटन होता है ये भी इसमें अवेलेबल है पार्किंग के लिए, ये देखिए। ओके, सो आगे चलते हैं।
ये देखिए जो साउंड का सिस्टम है ये भी आपको दिख, दिख जाता है इसमें टच पैनल के साथ। ये आपको यूएसबी कनेक्टिविटी के लिए और आपका जो मोबाइल चार्जर सॉकेट जो होता है बारह वोल्ट का वो भी इसमें आ जाता है, ठीक है। ए you x जो होता है वो मोड भी इसमें आ जाता है। यूटिलिटी बॉक्स इसी का वेंट साइड में एयरबैग आ जाता है, साइड में ड्राइवर साइड भी आता है और कंडक्टर साइड भी आता है। ये यूटिलिटी बॉक्स और यहाँ पे भी आपको पावर विंडो देखने को मिलेगी, मतलब फोर पावर विंडो के साथ गाड़ी आती है, ठीक है। फोर पावर विंडो अवेलेबल है। मैनुअल ट्रांसमिशन, ये देखिए मैनुअल ट्रांसमीटर है, ये आपका आ जाता है हैंड ब्रेक, ओके। सो अब आगे आपको दिखाते हैं थोड़ा। सो, जो भी आप जानते हैं गाड़ी के बारे में, swift अब सभी जानते हैं, ऐसी कोई नहीं है जो swift के बारे में नहीं जानता, क्योंकि गाड़ी अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है, मारुति का सबसे बड़ा ब्रांड। पीछे की जो दरवाजे होते हैं उसमें जो इसको लुक जो प्रीमियम दे रहा है, ये ये दे रहा है जो आपका ऊपर की तरफ से खुलता है, न्यू डिज़ाइन के साथ जो आता है। देखिए पीछे भी काफ़ी काफ़ी स्पेस है बैठने के लिए, काफ़ी ज़्यादा स्पेस गाड़ी के अंदर आ जाता है। बहुत ही अच्छी गाड़ी है, हैचबैक सेगमेंट है, व्हील कवर अवेलेबल हो जाते हैं इसमें, आपको किट आ जाती है, मेडिसिन किट्स आ जाती हैं, ठीक है। तो व्हील कवर ये देखिए, ये भी रखे हुए ये व्हील कवर ही हैं, ओके। ये कंडीशन इसके अंदर पूरी है और एयर कंडीशन भी आपको मिल जाती है, पावर विंडोज़ आ जाता आ जाती हैं, ठीक है। तो अलॉय व्हील्स इसमें नहीं आते, वो टॉप मॉडल्स में आते हैं, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, टॉप मॉडल्स के बारे में बताऊंगा। अभी आप चलते हैं लाइट्स के बारे में। पीछे की लाइट देखिए कितनी लुकिंग के हिसाब से, ये बैक जो वाइट वाइट आपको दिख रहा है ये बैक के लिए है। और इसमें जो लाइट भी जो पिछली है, ये पार्किंग सेंसर आ जाते हैं इसमें, रिवर्स पार्किंग सेंसर, ठीक है। तो गाड़ी के अंदर ये आ जाते हैं, ये मिल जाते हैं आपको vxi model के अंदर, ठीक है। तो ये देखिए Swift V X I rear parking sensor आपको इसमें मिल जाते हैं। अब आप आगे चलते हैं, देखिए रिवर्स पार्किंग सेंसर दिख रहे हैं आपको, ये four one two three four, ये रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं, ओके। सो ये आपका फ्यूल टैंक यहाँ पे, ये देखिए फुल फ्यूल टैंक है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। तो गाड़ी जो है swift, मतलब मारुति का सबसे बड़ा ब्रांड, जब गाड़ी लॉन्च, ये देखिए आपको ये टेल लैंप मिल जाता है इसमें आपको बैक में, ओके। सो ये सारे फीचर्स के साथ गाड़ी है। वीवीटी इंजन आएगा, सो कैपेसिटी फोर परसेंट की कैपेसिटी आ जाती है इसमें, ठीक है। फाइव स्पीड आ जाती है। देखिए पीछे से लॉक अनलॉक करने के लिए जो आपकी बूट स्पेस होता है, ये देखिए आपका ये होता है, ये आपको बताऊं मैं आपको, देखिए बिल्कुल ये जो है आपका जो स्मॉल सामान होता है उसको रखने के लिए आ जाता है, ठीक है। बूट स्पेस देखिए two eight two sixty eight, boot space भी काफ़ी आता है इसमें, गाड़ी में जो बूट स्पेस है वो भी काफ़ी आपको मिल जाता है देखने को। तो इसमें जो आपको मिल जाएगा एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम आ जाता है, brake assist, centre locking, power door locks, child safety locks, anti Thief alarm, driving airbag, passenger airbag, ये सब अवेलेबल है। Day night rear view mirror, passenger side rear view mirror, ठीक है। तो rear seat belt, seat belt warning का भी है इसमें जो साउंड है वो भी इसमें अवेलेबल होता है। साइड इम्पैक्ट बीम आ जाता है, फ्रंट इम्पैक्ट बीम आ जाते हैं, एडजस्टेबल सीट आ जाती है, इंजन इम्बोलियर आ जाता है, क्रश सेंसर आ जाता है, इंजन चेक वार्निंग भी इसमें अवेलेबल है, ईबीडी आ जाएंगे, एबीएस आ जाते हैं। ये देखिए जो टूल्स रखने की पहले जो हम उसके पास रखते थे, अपनी स्टपनी के पास यूज़ करते थे, पर अब मारुति ने वो साइड में दे दिया, ठीक है। तो ये सब आ जाते हैं। Speed alert, speed sensing, auto door locking आ जाता है। इसमें बहुत सारे फीचर्स जो है मारुति ने दिए हुए हैं इसमें, वो आपको मिल जाते हैं। रेडियो आ जाती है, स्पीकर फ्रंट आ जाते हैं, स्पीकर रियर आ जाते हैं, यूएसबी आ जाती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आ जाती है, ठीक है। तो ये सारे इसमें फीचर्स अवेलेबल हैं। मैं आपको इंटीरियर के बारे में बता देता हूँ अभी। इंटीरियर में इलेक्ट्रिक मल्टी ट्रिपीमीटर आ जाता है, ये देखिए केलेस एंट्री इसके अंदर है, ठीक है। ये केलेस एंट्री इसको बोलते हैं, तो ये केलेस एंट्री आ जाती है। टैकोमीटर गाड़ी के अंदर आ जाता है, क्लॉक कंपार्टमेंट डिजिटल क्लॉक आ जाता है, डिजिटल ओडोमीटर आ जाता है। तो ये सब फीचर्स गाड़ी के अंदर हैं, ये मिल जाते हैं आपको। एडजस्टेबल हाईलाइट आ जाता है, हेडलाइट्स आ जाते हैं, बहुत सारे फीचर्स मैं और भी आपको बता देता हूँ। इसमें जो इंजन की कैपेसिटी मैं हमको आपको बता ही चुके हैं। इंजन इसमें आपको मिल जाएगा ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का, और इसकी जो वैल्यू पर सिलेंडर, फोर सिलेंडर मिल जाएंगे, फोर सिलेंडर आ जाते हैं। जो बोर है seven three seven two M M का बोर आ जाता है इसमें। पेट्रोल वर्जन में आएगी। फ्यूल टैंक इसका सैंतीस लीटर का रहेगा। हाईवे माइलेज का बाईस बाईस पॉइंट तरतालीस हो जाता है, ठीक है। और आपको और भी फीचर्स के मैं बताऊँ, देखिए अल्टीमेट जो गाड़ी है, इस गाड़ी को जो है कोई भी ब्रेक नहीं कर सकता, क्योंकि अल्टीमेट गाड़ी है। और इस गाड़ी का जो आप बोलते हैं मारुति एक सबसे बड़ा प्रोडक्ट है, इसमें आपको रीसेल वैल्यू, इसकी माइलेज और इसका हर चीज़ बहुत ही आ, बहुत ही अच्छा बनाया हुआ है, तभी गाड़ी मार्केट में टिकी हुई है आज तक। सो और भी मैं आपको बताता हूँ। लेंथ इसकी अड़तीस सौ चालीस है और विड्थ इसकी सत्रह सौ पैंतीस है, हाइट पंद्रह सौ तीस में रहेगी। सीटिंग कैपेसिटी फाइव है, ground clearance one sixty three, wheel base चौबीस सौ पचास, फ्रंट ट्रेड पंद्रह सौ तीस, रियर ट्रेड पंद्रह सौ तीस, करीब वेट है आठ सौ पचास से लेके आठ सौ पचासी के जी तक। ग्रॉस वेट इसका तेरह सौ पंद्रह का मिलेगा, रियर हैंडरूम मिलेगा उन्नीस सौ refilled, okay, front leg room आठ सौ अस्सी, नौ सौ साठ ये है। और आपको और भी इसमें फीचर मिल जाते हैं। टॉप लेवल में जो गाड़ी है, अल्टीमेट जो लुकिंग है गाड़ी की, स्पोर्टी लुक, यूथ आजकल बहुत ज़्यादा इसको यूज़ कर रहे हैं, यूथ के लिए भी है, आप इसको फैमिली के लिए भी यूज़ कर सकते।